namaskar doston, Swagat है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari Bharat में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम discuss करने वाले हैं जो इम्पोर्टेंट हैं प्रोटोजोआ के कारण जो बीमारी होती हैं, प्रोटोजोआ के कारण जो बीमारी होती हैं उनके बारे में discuss करने वाले हैं। तो ये ट्रिक मैं आपको बताने वाला हूं, बस वेट कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप पर। दोस्तों आप सभी को बता दूं, अगर आप जीके की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में अगर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कहीं भी जीके आता है तो यहाँ पर एक क्लास ट्रिक की डेली होती है, एक ट्रिक आपको डेली करवाई जाती है। एक जीके खजाना की क्लास होती है जिसमें एक टॉपिक पे क्लास होती है, 25 क्वेश्चन हिस्ट्री, 25 क्वेश्चन ज्योग्राफी, 25 क्वेश्चन जीके के सुपर 1000 क्वेश्चंस की सीरीज, 25 क्वेश्चन जनरल साइंस, 25 क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट, यानी कि कुल मिलाकर 10 क्लास आपके लिए एक दिन के अंदर होती हैं। तो अगर आप चाहते हैं इस चैनल पर जुड़ना तो जुड़ जाइए और 250 क्वेश्चन की पीडीएफ आपको डेली हमारे WhatsApp Group में दे दी जाती है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ पर आप ज्वाइन हो जाइएगा। अगर आपने थर्टी डेज़ भी इस क्लास को देख लिया तो आपका बहुत अच्छा जीके हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको याद करना होगा कल आम पानी में पका। अगर प्रोटोजोआ के कारण कौन-कौन सी बीमारी होती है उनके बारे में discuss करते हैं। तो देखिए आपको याद करना होगा कल आम पानी में पका। ओके, तो कल का मतलब होता है कालाजार, आम का मतलब अमीबी पेचस, पा का मतलब पायरिया, नी का मतलब निद्रा रोग, एम का मे का मतलब मलेरिया ज्वर और पका का मतलब पेचस। तो यानी कि कल का मतलब होता है कालाजार की जो बीमारी होती है, कालाजार की जो बीमारी होती है कल। आम का मतलब होता है अमीबी पेचस की जो बीमारी होती है। पानी का मतलब पा, पा का मतलब हो गया पायरिया, ये दांतों में बीमारी हो जाती है, पीले पड़ जाते हैं, मसूड़ों का फूलना भी पायरिया के कारण ही होता है। तो पा का मतलब हो गया पायरिया, नी का मतलब हो गया निद्रा रोग की बीमारी। जब आप निद्रा रोग की बीमारी हो जाती है तो नी का मतलब, मे का मतलब मलेरिया ज्वर, जब मलेरिया हो जाता है, और पका का मतलब पेचस की बीमारी। तो ये कुल मिलाकर कितनी बीमारियां हैं? छः बीमारी। ये किसके कारण होती हैं? प्रोटोजोआ के कारण होती हैं। किसके कारण? प्रोटोजोआ के कारण। कालाजार की बीमारी, अमीबी, पायरिया, निद्रा, मलेरिया और पेचस, कुल मिलाकर छः बीमारी हैं। तो उम्मीद है आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी। दो से तीन मिनट का ये वीडियो होता है सिर्फ डेली। तो ट्रिक अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा फेसबुक और व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप्स में, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।